वेल्कम टू माई यूट्यूब चैनल एक्सरसाइज 2.1 का कॉश्चन नमबर 4 है जिस पे हमें एक रेक्टेंगल शीट दी है जिसकी लेंथ है ये एंड ब्रैथ हमें दी है तो इस तरह से हम लेंथ और हमने ब्रैथ ले लिए इस शीट में नाम अपने मर्जी से दी दीजिए A, B, C, D हमें इसका पेरामीटर निकालने के लिए बोला गया है तो सबसे पहले लेंथ लिख लेंगे हम लेंथ जो है शीट की वो है हमारी 12, 1 अपन 2 तो 2 इंटू 12 प्लस 1 अपन 2 25 अपन 2 अब इसके बाद वीट स्ट्रीट की वीट था गए हमारी शीट की 10, 2 अपन 3 means 3 multiplied 10 प्लस 2 अपन 3 32 अपन 3 अब इसके बाद हमें कहा गया है पेरिमिटर निकालने के लिए पेरिमिटर आफ शीट अब दीखे ये, this is a rectangle इसकी ये length है, ये breath है 2 length है इसमें और 2 ही breath, ये देखें, एकी है, एकी है, एकी है, एकी है, एकी है, तो 2 हमने बाद निकाल दिया, L प्लस B, ये हमारा पेरिमिटर आगया, तो पेरिमिटर है 2 L प्लस B, 2 L आगी हमारी 25 अपाउन 2 सेंटिमिटर, एंट विद थागे हमारे 32 अपाउन 3, अब हम इनका L सेम निकालेंगे, 2 एंट 3 का, अब ये सेम टेबल में नहीं आते हैं, तो ये ही इसका L सेम होगा, 6 आजाएगा, अब हमने 6 को, अब देखें, 2 है, 2 को किस से मल्टिप्लाई किया, 6 आजाएं 3 से, तो ऐसे लिखेंगे, यहाँ 3 है, 3 को किस से मल्टिप्लाई किया, कि 6 है, 2 से, तो इस तरह से, 25 इंटू 3 प्लस, 32 इंटू 2 आजा हमारा, तो 2, 75 प्लस, 64 अपाउन 6, ये आजा हमारे 2, 139 अपाउन 6, 2 1 सा 2, 2 3 सा 6, 139 अपाउन 3, अब हम 139 को 3 से डिवाइट करेंगे, 3 4 सा 12, अब 3 6 सा 18, ये नीचे 1 आगया, नीचे 3 था 3 ही रहा, जो नीचे आया है, ये उपर चला गया, और 46 इधर, ये हमारा, सेंटीमिटर हमारा, पेरिमिटर आ गया है, रेक्टेंगल, शीट का, तो हमारा ये सम सॉल होता है, तो ठीक है फ्रेंड्स, मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में,